इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप किस तरह Windows 10 लैप्टॉप में डेक्स्टॉप पर इंडेक्सिंग आप्शन्स का शॉर्टकट किस तरह बना सकते हैं चलिए देखते हैं आपको सबसे पहले टाइप एर टू सर्च में इंटर करना है गांट्रोल पैनल फिर यहाँ पर आपको दिखाई देंगा कंट्रोल पैनल आपको इसे ओपन करना है उसके बाद आपको कुछ इस तरह दिखाई देंगा फिर आपको व्यू बाई कैटेगरी पर किलिक करना है और यहाँ से लाज आइकन्स को सिलेक्ट करना है यहाँ पर आपको दिखाई देंगा Indexing Options यहाँ आप देख सकते हैं यह दिखा रहा है Indexing Options आपको इस पर Right Click करना है माउस से और Create Shortcut पर किलिक कर लेना है उसके बाद आपको कुछ इस तरह दिखाई देंगा आपको Yes पर किलिक करना है और फिर इसे Close कर देना है आप देख सकते हैं Desktop पर Indexing Options का Shortcut बन गया है